आखिर कैसे बाईजू जो एक साल पहले तक दुनिया की सबसे वैल्यूएबल Startup हुआ करती थी, उसकी हालत ये हो गई है कि अब वो बैंक से डिफॉल्ट करते जा रहे हैं। 22 बिलियन डॉलर की इस Startup की आज हालत ये हो गई है कि इनकी वैल्यूएशन करीब 75 परसेंट तक डाउन होकर 5 बिलियन डॉलर पे आ गई है। और अमेरिका में बैठे इनके इन्वेस्टर्स का कहना है कि बाईजू ने करीब हमारे 500 मिलियन डॉलर रुपए गायब कर दिए हैं। इसके साथ ही इनकी प्रॉब्लम यहाँ नहीं खत्म हो रही है। इंडिया में ईडी भी बाईजू के ऊपर रेड कर रही है, जहां पे उनके ऊपर कई सारे सवाल उठ रहे हैं। लेकिन आखिर ये सब हो क्यों रहा है और ऐसी कौन सी दुखती हुई नब्ज है बाईजू की जो सबसे ज्यादा दर्द उन्हें दे रही है? एक टीचर जिसने एक इंडियन ब्रांड को ग्लोबल लेवल तक पहुंचा दिया, आखिर उसके सारे फैसले आज उल्टे क्यों पड़ते जा रहे हैं? और इसके साथ ही एक ऐसी कंपनी जिसकी ग्रोथ को देख के हर कोई हैरान हो गया था, आज वो क्यों डूबती हुई जा रही है? आज इस वीडियो में बाईजू से रिलेटेड हम उन हर एक फैक्ट पे बात करने की कोशिश करेंगे जिसने बाईजू को आज इस हालत में लाके खड़ा कर दिया है। साथ ही जानेंगे कि ऐसी क्या मिस्टेक्स है जो बाईजू ने किया वो आपको अपने Startup में नहीं करनी है। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं।
And it's not just about dreaming big. You can't just dream big because a lot of us are very good in dreaming big. And uh, we will have our life goals, what we want to do in the next 10 years, next 20 years. That's useless. You need to have a life goal. But if you're only ha- dreams without goals are not of any use. But keeping a life goal, but keeping a daily goal and a weekly goal and a monthly goal and an annual goal is what will differentiate you from whether are you just dreaming or are you doing also.
Hello दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हैं digitalOdd। तो बाईजू की शुरुआत होती है इसके फाउंडर बाईजू रविंद्रन से, जिनका जन्म साल 1980 में केरला के कोझिकोडे में हुआ था। बचपन से इनको पढ़ाने का काफी शौक था, लेकिन इन्होंने पढ़ाने का पैशन छोड़ के इन्होंने जॉब करने को चुना। बाईजू एक यूके बेस्ड शिपिंग फर्म में सर्विस इंजीनियर का काम किया करते थे, जहां पे वो अच्छा खासा पैसा कमा रहे थे। अब होता यूं है कि बाईजू अपनी जॉब से दो महीने की छुट्टी लेते हैं और उसी समय उनके कुछ दोस्तों ने उन्हें कैट के एग्जाम में हेल्प करने के लिए बोला। बाईजू रविंद्रन उनकी हेल्प करते हैं और बच्चों के काफी पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हैं। इसके बाद इनके दोस्तों ने इनको काफी इंसिस्ट किया कि वो कैट का खुद भी एग्जाम दें, जिसमें उनके हंड्रेड परसेंटाइल मार्क्स आ जाते हैं। हालांकि कैट के एग्जाम में टॉप करने के बाद भी बायजू आईआईएम में एडमिशन नहीं लेते और उन्होंने अपनी एक मैथमेटिक्स की कोचिंग शुरू किया, जहां पे अच्छे खासे बच्चे आने लगे और अच्छा खासा पैसा भी बायजू के पास आना शुरू हो गया। दो तीन दोस्तों को पढ़ाने से शुरू हुआ BYJU Classes बहुत ही जल्द काफी फेमस हो गया और जल्द ही उन्होंने 2007 में अपना एक बायजू क्लासरूम भी शुरू कर दिया। और 2009 तक उनकी पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा हो गई कि उन्होंने स्टेडियम में करीब पच्चीस हजार बच्चों को एक साथ पढ़ाया था। लेकिन ये भीड़ यहीं नहीं रुकती है। बायजू इतने ज़्यादा फेमस हो गए थे कि बच्चे उनसे काफ़ी सारे कोर्सेज के डिमांड करने लगे और जल्दी उन्होंने अपने वीडियोस को रिकॉर्ड करना भी शुरू किया और उसको सेल करना शुरू कर दिए वो। और इसके साथ ही वो कैट के एग्जाम को छोड़ के वो बाकी प्रिपरेशन एग्जाम की तरफ भी अब जा रहे थे। साल 2011 तक बायजू के कई सारे स्टूडेंट्स आईआईएम से पास आउट हो गए थे और उन्होंने बायजू को सजेशन दिया कि आप एक कंपनी खोल लें और अपना खुद का एक ऐप लॉन्च कर दें। इसके बाद बायजू ने think and learn private limited की शुरुआत किया और इसी साल उन्होंने बायजू ऐप को भी लॉन्च किया, जो इस कंपनी का एक बड़ा प्रोडक्ट हुआ। इस ऐप पर बायजू और उनकी वाइफ क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स के लिए रिकॉर्डेड वीडियो उस समय तक डाला करते थे। जल्द ही बायजू ने और सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के भी कोर्सेज इसमें ऐड करना शुरू कर दिया और अपनी रीच वो बच्चों में लगातार बढ़ाते जा रहे थे।
साल 2013 में इनको अपनी पहली फंडिंग मिलती है एरिन कैपिटल की तरफ से 9 मिलियन डॉलर रुपए की। और इस फंडिंग के पैसे का यूज करते हुए बायजू ने अगले साल ही अपना टैबलेट प्रोग्राम शुरू कर दिया, जो बाद में उनके लिए एक बड़ा सक्सेस साबित हुआ। लेकिन बायजू की असली किस्मत बदलती है साल 2015 से, जब बायजू ने अपना लर्निंग ऐप लॉन्च कर दिया। इस लॉन्च के तीन महीने के अंदर इसके 20 लाख डाउनलोड हो गए और साल खत्म होते होते करीब 55 लाख बच्चों ने इनके ऐप को डाउनलोड कर लिया था। ये काफी बड़ा नंबर हो चुका था साल 2015 में। और इसी सक्सेस को देखते हुए सिकोया कैपिटल ने भी इस कंपनी में इन्वेस्ट किया और इसके साथ इन्वेस्टर्स की अब लाइन लगती जा रही थी बायजू के सामने और अब बायजू चूज कर रहे थे कि कौन मेरी कंपनी में इन्वेस्ट करेगा। आपको जानकर ये बेहद हैरानी होगी कि बायजू में Tencent, Sofina, Lightspeed, venture partner, Qatar investment authority, Verlinvest, General Atlantic और ब्लैक रॉक जैसे बड़ी बड़ी कंपनियों ने इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा हुआ है। इसी के बाद साल 2016 में बायजू एक पहली ऐसी एशियन कंपनी बनी जिसमें चैन जुकरबर्ग इनिशिएटिव ने इन्वेस्ट किया था। एक्चुअली मेटा के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग और उनकी वाइफ प्रिसिलिया चैन की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके थ्रू वो startups में इन्वेस्ट किया करते हैं, लेकिन वो बहुत ही रेयर Startup में इन्वेस्ट करते हैं। फिलहाल अब तक बायजू ने करीब 29 राउंड की फंडिंग रेस कर लिया है, जिसमें उन्होंने करीब 5.78 बिलियन डॉलर रुपए उन्होंने रेस किया है मार्केट से अभी तक। बायजू के को फाउंडर रविंद्रम बायजू और उनकी वाइफ दिव्या गोपीनाथ और उनके भाई रिजू रविंद्रम, इन तीनों के पास मिला के इस कंपनी का करीब 18.91% इक्विटी है। बायजू की ग्रोथ काफी ज्यादा फास्ट थी और मार्च 2018 में बायजू भारत की पहली एडटेक यूनिकॉर्न Startup बनी, मतलब वो कंपनी जो एक बिलियन डॉलर को क्रॉस कर जाए। और साल 2020 खत्म होते होते इनकी वैल्यूएशन करीब 10 बिलियन डॉलर की पहुंच गई थी। बायजू यही नहीं रुकती है। मार्च 2022 तक बायजू ने ब्लैक रॉक और बॉन्ड कैपिटल से करीब 800 मिलियन डॉलर फंडिंग रेस करके करीब 22 बिलियन डॉलर की सबसे बड़ी वैल्यूएशन एडटेक इंडस्ट्री में बना लिया। आज अगर हम इंडिया में देखें तो इंडिया में online एजुकेशन का काफ़ी ज़्यादा चलन हो गया और यही चीज़ हमें डिग्री एजुकेशन में भी दिखाई देता है। आजकल online या फिर distance लर्निंग का काफ़ी ज़्यादा इंडिया में क्रेज़ बढ़ता जा रहा है और इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इसकी फीस काफ़ी ज़्यादा कम होती है नॉर्मल अगर आप रेगुलर क्लासेस करते हैं और आपको सेम डिग्री ही मिला करती है। distance एजुकेशन का सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि आप अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग अपने घर बैठे ही आप पढ़ाई कर सकते हैं। बस यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप जो भी distance एजुकेशन जहाँ से भी करें वो किसी टॉप university से ही होनी चाहिए, तो उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। और ये बात गवर्नमेंट को भी काफ़ी क्लियरली समझ में आया है, इसीलिए उन्होंने online डिग्री और रेगुलर डिग्री को काफ़ी ज़्यादा इक्विवेलेंट कर दिया है। अब लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि आपके लिए कौन सा university बेस्ट है, क्योंकि इंडिया में कई सारे ऑप्शन आज के डेट में अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे मैं आपको रेफर करना चाहता हूँ एक फ्री website COLLEGE VIDYA, जहाँ पे 100 से ज़्यादा government approved online universities listed हैं। यहाँ पे आप अपने budget, interest, student rating, placement assistant के बेसिस पे universities को कंपेयर करके अपने लिए राइट online university आप चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको इन सभी universities में आपको EMI के भी ऑप्शन बहुत ही क्लियरली मिल जाया करते हैं। और अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हमारे लिंक के थ्रू आप एडमिशन लेते हैं तो आपको करीब छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का कैरियर बूस्टर प्रोग्राम मिलेगा बिल्कुल फ्री। तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन में COLLEGE VIDYA के लिंक के थ्रू आप चेकआउट करिए, अगर आपको बेटर लगता है तो आप एडमिशन जरूर ले सकते हैं और आप एक अच्छी डिग्री online कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो में वापस आते हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि आसमान देखने का सपना देखने वाली बायजू अचानक से फर्श पे आके गिर गई।
इसको जानने के लिए हमें इनका गोल्डन पीरियड देखना होगा। इसका मतलब है कि हमें कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का टाइम समझना पड़ेगा। तो अगर आप एक बार कोविड का टाइम फिर से याद करिए तो हम अपने घरों में बंद थे, जहां पे हमारे पास एक ही ऑप्शन था कि हम online चीज़ों को देख सकते थे, और वहीं से online क्लासेस का बूम भारत में आया और एडटेक इंडस्ट्री अपने सबसे बड़े राइज पे आ चुकी थी। उस समय इंडिया में जितने भी एडटेक प्लेयर थे उन सब में बायजू सबसे बड़ा प्लेयर था और इनके सेल्स सबसे ज़्यादा स्काई रॉकेट हुई, सबसे ज़्यादा बच्चे लगातार इनसे जुड़ते गए क्योंकि इनके पास टेक्नोलॉजी सबसे ज़्यादा एडवांस थी उस समय। इसको अगर हम डेटा में देखें तो साल 2019 तक बायजू से करीब 4 करोड़ स्टूडेंट जुड़ गए थे, जिसमें से करीब 28 लाख इनके पेड यूजर्स थे। यही चीज अगर हम 2021 में जाके देखते हैं तो करीब 8 करोड़ स्टूडेंट इनसे जुड़े हुए थे, जिसमें करीब 55 लाख पेड सब्सक्राइबर थे। मतलब ये नंबर जस्ट डबल हो चुका है। यही आंकड़ा मार्च 2022 तक इससे भी डबल हो गया है। इनके करीब 15 करोड़ स्टूडेंट इनसे जुड़ चुके थे, जिसमें करीब 70 लाख स्टूडेंट पेड सब्सक्राइबर हो चुके थे। हालांकि बायजू की सक्सेस का हम पूरा श्रेय कोविड पेंडेमिक को नहीं दे सकते। हम यहाँ पे बायजू की सेल्स स्ट्रेटजी के बारे में बात करनी होगी, जो कि बहुत ही शानदार रही है। अगर आपको ये लगता है कि बायजू सिर्फ एजुकेशनल कोर्सेज बेचता है तो आप शायद थोड़ा गलत हैं। मैं कुछ और सच्चाई के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। दोस्तों, बायजू सिर्फ online कोर्सेज नहीं बेचता है, वो इसके साथ ही ड्रीम्स और फोमो भी लोगों को बेचा करता है। ज़्यादातर हम देखें तो इनके सेल्स एग्जीक्यूटिव पहले पेरेंट्स से कांटेक्ट करते हैं, या फिर अगर स्टूडेंट से कांटेक्ट हुआ तो उनसे कहते हैं कि पेरेंट्स से बात कराएं। इसके बाद जब इनके एग्जीक्यूटिव पेरेंट्स से बात करते हैं तो वो उनको कन्विंस करते हैं कि उनका बच्चा काफ़ी ज़्यादा होशियार है और अगर उसे प्रॉपर गाइडेंस और बेटर स्टडी मटेरियल मिलता है तो वो अपने लाइफ में काफ़ी आगे चला जाएगा, लेकिन अगर उसको ये नहीं मिला तो वो अपने लाइफ के रेस में काफ़ी ज़्यादा पीछे हो जाएगा और वो बाकी स्टूडेंट से कम्पीट नहीं कर पाएगा आने वाले टाइम में। यानी बायजू के सेल्स एग्जीक्यूटिव पेरेंट्स के माइंड में एक फोमो क्रिएट करते हैं, मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि उनका बच्चा लाइफ में पीछे रह जाएगा। इसीलिए उनके पेरेंट्स कोई भी हद तक जाके डिसीजन लेते हैं और अपने बच्चों को इन कोर्सेज में एनरोल कराते हैं। इसके साथ ही बायजू पेरेंट्स को बड़े सपने भी दिखाता है कि आने वाले टाइम में आपका बच्चा काफ़ी ज़्यादा आगे निकल सकता है, बड़े पोजीशंस पे जा सकता है। और इंडियन पेरेंट्स की मेंटालिटी होती है कि वो अपने बच्चे के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। उनका कंपटीशन वाला माइंड होता है कि हमारा बच्चा बगल वाले घर के बच्चे से काफ़ी ज़्यादा बेटर हो, इसीलिए वो इस एजुकेशन इंडस्ट्री को न भी जानते हुए वो कहीं ना कहीं से पैसे अरेंज करके इनके कोर्सेज पे बच्चों को एनरोल कराते हैं। और अगर कोई पेरेंट्स एनरोल नहीं कर पाता है तो वहाँ पे बायजू आपको EMI ऑप्शन भी देता है, जो कि इनका एक अलग ट्रिक है। EMI जैसे ही आपने एक बार पे कर दिया तो आपको नेक्स्ट EMI भी पे करनी पड़ेगी, और अगर आपको इनके कोर्स बाद में नहीं लेने हैं तो आप वो EMI ऑप्शन जल्दी बंद भी नहीं करा सकते हैं। इनका कोई भी एग्जीक्यूटिव आपको फ़ोन नहीं उठाएगा। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हम देख रहे हैं इस समय। हालांकि मैं बायजू के कोर्सेज के खिलाफ नहीं हूँ, क्योंकि जब ये एक कंपनी इतनी बड़ी बनती है तो उनके प्रोडक्ट में ज़रूर दम होगा, हो सकता है उनका एजुकेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो, लेकिन यहाँ पे बड़ी प्रॉब्लम दूसरी भी है। वही सेल्स एग्जीक्यूटिव जो कि पेरेंट्स को कन्विंस करते हैं, उनके भी साथ काफ़ी बड़ा गेम बायजू में चल रहा है। अगर हम देखें तो इस कंपनी का वर्क कल्चर काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक है और इनको सेल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फोर्स किया जाता है इस कंपनी में। इन सेल्स एग्जीक्यूटिव के ऊपर सेल्स मैनेजर बैठे होते हैं, जिनका काम इनकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करना होता है। अक्सर आपने सोशल मीडिया पे कई ऐसे इंसिडेंट आपको मिल जाएंगे जहां मैनेजर ने टारगेट पूरा ना होने पर सेल्स एग्जीक्यूटिव के साथ गाली गलौज किया है या फिर उनको कंपनी से निकाल भी दिया है। ये बायजू में आम बात है इस समय।
लेकिन दोस्तों ये अपनी सेल्स टीम पे इतना ज़्यादा प्रेशर बनाते जा रहा है कि यही प्लान अब इनका बैकफायर हो चुका है। तो होता यूं है कि बायजू के हर सेल्स एग्जीक्यूटिव को हर दिन सेल्स जनरेट करने का टारगेट दिया जाता है। अगर वो ऐसा नहीं कर पाता है तो उसकी नौकरी हमेशा जाने का उसको डर रहता है। इसीलिए मान लीजिए अगर आपको एक कोर्स एक लाख रुपए का बेचना है और उसकी पंद्रह हजार रुपए डाउन पेमेंट है, तो इनके सेल्स एग्जीक्यूटिव अगर अपना टारगेट नहीं पूरा कर पाते हैं तो वो एक फेक प्रोफाइल बना के वो इनके कोर्सेज को परचेस कर लेते हैं डाउन पेमेंट पे, जिसका बाद में कोई पेमेंट नहीं किया जाता है। और इस तरीके से कंपनी को पूरी तरीके से एक फूल बनाया भी जाता है। ये फेक कोर्सेज बेचना बायजू के लिए आज सबसे बड़ी एक प्रॉब्लम बन चुका है और इसीलिए भारत सरकार भी आज बायजू से पूछताछ करने की कोशिश कर रही है। लेकिन बायजू का असली प्रॉब्लम शुरू हुआ कोविड के बाद, जब कोविड पेंडेमिक खत्म हुआ, बच्चे ऑफलाइन क्लासेस की तरफ जाने लगे, वहां पे बायजू को एक बड़ा झटका लगा। अब जब बच्चे कम हो रहे हैं तो बायजू को ये पता था कि अब इन्वेस्टर्स उनको छोड़ के जा सकते हैं, तो उन्होंने अपनी फाइनेंशियल रिपोर्ट ही नहीं सबमिट की, जो कि उन्हें मार्च 2021 में सबमिट करनी थी। इसको उन्होंने काफी ज्यादा डिले करते हुए सितंबर 2022 में जाके सबमिट किया। लेकिन जब अगस्त 2022 में बायजू से पूछा गया कि आप अपनी फाइनेंशियल रिपोर्ट क्यों नहीं सबमिट कर रहे हो, तो बायजू ने सिंपल सा बताया कि डिलॉइट हमारी रिपोर्ट को अप्रूव नहीं कर रहा है। आपको मैं बता दूं, डिलॉइट एक ब्रिटिश कंपनी है जो कि इंडिया में ऑडिटिंग का भी काम किया करती है। डिलॉइट रिपोर्ट को इसलिए नहीं अप्रूव कर रही थी क्योंकि इनके फाइनेंशियल में काफी सारी इरेगुलरिटीज थी, जो कि उसने बाद में खुल के भी कहा। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं कि अगर एक लाख का एक कोर्स बिका, उसको पंद्रह हजार के डाउन पेमेंट पे किसी ने खरीद लिया। अब जब बायजू अपने फाइनेंशियल रिपोर्ट में दिखाती है तो अभी तक तो बायजू के पास पंद्रह हजार ही आए हैं, फिर उसको अगले इंस्टॉलमेंट में पैसे आएंगे, लेकिन बायजू अपने फाइनेंशियल रिपोर्ट में दिखाएगी कि हमने एक लाख का सेल किया, तो सेल तो अभी उन्होंने पंद्रह ही हजार का किया है, लेकिन वो अपने फाइनेंशियल्स को काफी ज्यादा बढ़ा के यहाँ पे दिखाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब काफी सारे डिले के बाद बायजू की फाइनेंशियल रिपोर्ट आती है तो उसमें कई सारी इरेगुलरिटीज ऐसे ही देखने को मिलती है और बायजू ने काफी बड़े लॉसेस किए थे। यहाँ पे अगर हम देखें तो बायजू ने करीब चौबीस सौ करोड़ का रेवेन्यू किया था, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर के आंकड़े से करीब चार परसेंट ज्यादा था। लेकिन वहीं लॉसेस इनके बढ़ के करीब छियालीस सौ करोड़ रुपए पहुंच गए थे। इसका अगर हम सीधा सा मतलब समझे तो बायजू एक रुपए कमाने के लिए करीब दो रुपए मार्केट में खर्च कर रही है, तो ये किस तरीके का Business हो गया आप ये समझ सकते हैं। लेकिन मार्च 2021 में बायजू ने करीब 1.2 बिलियन डॉलर का एक बड़ा लोन लिया, जो कि आज उनके गले की सबसे बड़ी हड्डी बन चुकी है। एक्चुअली ये उन्होंने ओवरसीज बैंक से लिया था, जिसमें करीब इनको साढ़े पांच परसेंट का इंटरेस्ट रेट चार्ज कर रहा था, और लीबर चार्ज, इसका मतलब है कि दो बैंक्स के बीच में जो ट्रांजैक्शन चार्ज होता है वो सिर्फ उनको पॉइंट टू परसेंट लग रहा था। तो यहाँ पे बायजू को करीब 5.7% इंटरेस्ट पे 1.2 बिलियन डॉलर का लोन मिल गया था। इन लोन के पैसे से बायजू अपना ओवरसीज एक्सपेंशन करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इन लोन की कुछ कॉम्प्लेक्सिटी भी होती है कि आपको हर महीने थोड़ा-थोड़ा लोन देना होता है, चुकाना होता है, और उसके बाद आपको इनको 2026 तक अपना लोन पूरा सबमिट करना था। लेकिन बायजू समय से लोन सबमिट नहीं कर पाती है, जिस वजह से इन्होंने अपने चार्जेस और ज़्यादा बढ़ा दिए। तो अब बायजू के जो टोटल लोन के चार्ज बढ़ गए हैं वो करीब दस परसेंट से ऊपर जा चुके हैं। उन्होंने पाँच परसेंट एक्स्ट्रा यहाँ पे इंटरेस्ट रेट चार्ज कर दिया, क्योंकि बायजू अपने जो लोन का अमाउंट है वो समय पे नहीं भर पा रही थी। अब ये बायजू के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है। यहाँ बायजू को जून 2023 में करीब 40 मिलियन डॉलर का क्वार्टरली पेमेंट भी एक उनको करना था, जो कि बायजू समय पे नहीं कर पाई है, जिस वजह से इंटरेस्ट रेट भी बढ़ गया है और अब बायजू बड़ी मुसीबत में यहाँ पे आपको दिख रही है। इसके साथ ही यूएस से कई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बायजू पे आरोप लगा चुके हैं कि उन्होंने करीब 500 मिलियन डॉलर का घोटाला किया है एक अल्फा नाम की यूएसए कंपनी के साथ मिलकर। लेकिन बायजू ने इसे सिरे से खारिज कर दिया है। लेकिन आरोप यहीं पे कम नहीं होते, इनके ऊपर कई सारे एलिगेशन है मार्केट में।
अभी इंडिया के एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने भी बायजू के ऑफिस पे रेड किया था, जहां पे इनके लैपटॉप जब्त किए गए थे। वो कुछ केस ऐसा था कि 2011 से 2023 के बीच में इनको जितना फॉरेन इनकम आया है वो करीब अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए था और इसमें कई सारे इरेगुलरिटीज देखने को मिल रही थी, इस वजह से ईडी ने इनके ऊपर रेड किया। इसके साथ ही अगर हम देखें तो गूगल और फेसबुक ने भी इनके ऊपर आरोप लगाया है कि इन्होंने अपना एड अकाउंट जो है उसका पैसा इन्होंने कई समय से अभी पूरा नहीं दिया हुआ है। इसके साथ ही अगर हम देखें तो अमेजॉन वेब सर्विसेज ने भी करीब 3.1 मिलियन डॉलर का बिल के लिए बोला है कि बायजू ने अभी तक पेड हमें नहीं किया है। बायजू के ऊपर कई और भी आरोप है, जैसे कि उन्होंने अपने एम्प्लॉय से टीडीएस काटा है लेकिन उसे गवर्नमेंट के पास न भर के उसे अपनी सेल्स में उन्होंने यूज कर लिया है। तो यहाँ पे ये एलिगेशंस इनके ऊपर हर तरफ से आते जा रहे हैं, लेकिन बायजू अभी कहीं से दोषी नहीं करार हुई है। बायजू के ऊपर ये एलिगेशंस लगे हैं, आने वाले टाइम में देखना होगा कि ये एलिगेशन सच है या गलत है। लेकिन बायजू के लॉसेज में जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है वो है इनका व्हाइट हैट जूनियर को परचेस करना। इन्होंने 300 मिलियन डॉलर में व्हाइट हैट जूनियर को खरीदा था, जो कि इनके लिए सबसे बड़ी लॉस मेकिंग कंपनी आज के डेट में बन गई है। अगर हम देखें तो फाइनेंशियल ईयर 21 के फिगर्स पे तो चार सौ चौरासी करोड़ रुपए कंपनी ने यहाँ पे रेवेन्यू कमाया है और उसके लिए उन्होंने करीब 2175 करोड़ रुपए खर्च किया, मतलब 1600 करोड़ रुपए एक्स्ट्रा खर्च कर दिया इन्होंने अपने जेब से और वही इनको लॉस हुआ है। तो व्हाइट हैट जूनियर इनके लिए एक बड़ा लॉस साबित हो रहा है। एक्चुअली कोविड के टाइम में आपने सुना होगा कि ऐप डेवलपमेंट बच्चों को सिखाना पाँच साल सात साल के, तो ये बहुत क्रेज में आया था। लेकिन जैसे ही कोविड खत्म हुआ लोगों को इसका भूत उतर गया और अब व्हाइट हैट जूनियर के जो बच्चों वाले कोर्सेज हैं ऐप डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के, जिसमें वो कहते थे कि हम आपको गूगल में पहुंचा देंगे, वो सब चीज़ें अब बंद हो गई है, जिस वजह से व्हाइट हैट जूनियर का जो सेल्स था वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है और कोविड के बाद ये कंपनी अब एकदम नहीं चल रही है। बायजू के टोटल लॉसेस में करीब 26% शेयर व्हाइट हैट जूनियर के लॉस का आता है और इसीलिए कई सारे लोग कहते हैं कि बायजू को ये कंपनी अब बंद कर देनी चाहिए। लेकिन यहाँ बायजू रविंद्रन का जो नेचर है, कहा जाता है कि वो अपने फैसले खुद ही लिया करते हैं, वो दूसरों की बातें ज़्यादा नहीं सुनते हैं और इसीलिए उनको ये दिखता है कि व्हाइट हैट जूनियर में आने वाले टाइम में काफ़ी बड़ा फ्यूचर है, भले वो अभी हमारे ऊपर लॉस दे रही है। इसके साथ ही कुछ इंटरनल रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि बायजू अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की भी कोई बातें नहीं मानते हैं। वो एक्सपेंशन तो करना चाहते हैं लेकिन उनके पास उन कोई बैकअप प्लान नहीं है और कोई लॉन्ग टर्म प्लान नहीं है, वो सिर्फ एक्सपेंड किए जा रहे हैं। बायजू के जो इतने बड़े लॉसेज है उसका सबसे बड़ा क्रेडिट इनके मार्केटिंग एक्सपेंस पे जाता है। अगर हम इंडिया की जितनी भी एडटेक कंपनीज हैं सबके एक्सपेंसेस जोड़ दे तो भी वो बायजू से कम ही होते हैं, क्योंकि अगर हम साल 2020 में देखें तो बायजू ने करीब अट्ठाईस सौ तिहत्तर करोड़ खर्च किया, लेकिन 2021 में इन्होंने 7000 करोड़ रुपए मार्केटिंग पे अपने खर्च किया था। इसके पीछे आपको दिखाई देता है ना कि इन्होंने शाहरुख खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, जिसके लिए करोड़ रुपए खर्च करते हैं। इसके साथ ही बायजू ने 2019 में इंडियन क्रिकेट टीम को भी स्पॉन्सर किया, जो कि अभी उन्होंने हाल ही में हटा दिया है। इसके बाद हम देखें तो इन्होंने नीरज चोपड़ा, पीवी संधू जैसे वर्ल्ड क्लास एथलीट्स को हायर कर रखा है। लेकिन सबसे बड़ी बात, इन्होंने फीफा वर्ल्ड कप को भी स्पॉन्सर किया था, जहां पर इनके काफी सारे पैसे लगे हैं। उसका क्या रिजल्ट आएगा ये तो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में पता चलेगा, लेकिन बायजू जो इतने एक्सपेंसेस कर रही है वही उनका मेजर लॉस का रीजन हो जाता है। बायजू यहाँ हाई मार्केटिंग स्पेंड तो कर रहा है, लेकिन वो अपने ले ऑफ्स भी काफ़ी ज़्यादा करता जा रहा है, क्योंकि अभी उन्होंने 4000 एम्प्लॉयज़ को करीब निकाल दिया है। अगर हम देखें तो जून में ही उन्होंने करीब 500 से 1000 एम्प्लॉयज़ को निकाला था। और यहाँ पे इनके एम्प्लॉयज़ का दर्द आपको सोशल मीडिया पे बहुत ही क्लियरली दिख जाएगा, आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि ये महिला अपनी फैमिली की इसके ऊपर सारी जिम्मेदारी है, इसका पति बीमार है, लेकिन बायजू के ऑफिशियल्स मीटिंग में किसी भी प्रायर इन्फॉर्मेशन के बिना उनको निकाल देते हैं।
बाईजू सर, आपने टाउन हॉल में बोला था, आज मैं आपको बोल रही हूँ, मेरी हेल्प कीजिए, सिर्फ मेरे पैसे दिलवा दीजिए बस, और मुझे कुछ नहीं चाहिए।
लेकिन रविंद्रम बायजू को इन चीज़ों को कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तो सिर्फ अपने एक्सपेंशन और एक्विजिशन में लगे हुए हैं। अगर हम यहाँ पे देखें तो बायजू ने भारत की कई सारी कंपनीज एक्वायर की है, जैसे कि great learning, epic, Aakash institute को भी उन्होंने एक्वायर किया था कई मिलियन ऑफ डॉलर खर्च करके। लेकिन जब आप इतना मार्केटिंग एक्सपेंस करते हैं तब भी आपको रिजल्ट नहीं आता है, तो यहाँ पे इन्वेस्टर्स तो क्वेश्चन पूछेंगे और इसलिए आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे जो चैन जुकरबर्ग इनिशिएटिव है उन्होंने भी बायजू को अलविदा कह दिया है। दोस्तों एक टाइम पे बायजू की सक्सेस का सबसे मेन रीजन था इनके फाउंडर बायजू रविंद्रम, लेकिन आज उन्हीं के वजह से ये कंपनी पूरी तरीके से लॉस में जाती जा रही है। यहाँ बायजू के साथ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम दिखाई देती है उसको आप फिजिक्स वाला से समझ सकते हैं। आपको दिखाई देता होगा अलख पांडे अपनी फेस वैल्यू का बहुत ज़्यादा यूज़ किया करते हैं और इसीलिए स्टूडेंट्स वो कनेक्ट बना पाते हैं। और कुछ ऐसे ही पर्सनल ब्रांडिंग बायजू रविंद्रम की भी थी। वो एक बार में पच्चीस हजार बच्चों को स्टेडियम में जब पढ़ा रहे थे तो ये बहुत बड़ी बात थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपनी पर्सनल ब्रांड नहीं मेंटेन किया, उन्होंने बिजनेस बिल्ड करना शुरू कर दिया और यहीं पे जो एक बच्चों से कनेक्ट था वो बायजू रविंद्रम का खत्म हो गया। और यही इनके लॉस का सबसे मेन रीजन आपको दिखाई देगा, क्योंकि बायजू का कोई ऐसा बड़ा कोई फेस नहीं है। आपको इंडियन एडटेक में सिर्फ एक कंपनी दिखाई देगी जो कि सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है, वो है फिजिक्स वाला, क्योंकि वहां पे एक पर्सनल फेस है अलख पांडे का, जिससे बच्चे स-, काफी तेजी से कनेक्ट होते हैं। और आपसे बच्चे अगर कनेक्ट होंगे तो ही आपका कोर्स बिकने वाला है, नहीं तो कोई मतलब नहीं बनता है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल अभी ये भी है कि बायजू क्या आने वाले टाइम में सस्टेन कर पाएगी या नहीं। तो इसके लिए अगर बायजू को सोल्यूशन निकालना है तो सबसे पहले उन्हें अपना टॉक्सिक वर्क कल्चर बदलना पड़ेगा। उनको अपने एम्प्लॉयज़ को एम्प्लॉयज़ की तरह देखना होगा, ना ही वो एक सेल्स फिगर की तरह अपने एम्प्लॉयज़ को देखें। इसके साथ ही बायजू को अपने फाइनेंशियल्स भी आने वाले टाइम में काफ़ी बेटर करना होगा। अपने मार्केटिंग स्पेंड ये फीफा जैसे बड़े कप्स को छोड़ के छोटे जगहों पे करना चाहिए जहाँ पे बच्चे उनसे कनेक्ट हो पाए। इसके साथ ही आपको यहाँ पे व्हाइट हैट जूनियर के लिए भी इनको कोई सोल्यूशन निकालना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया में इनके व्हाइट हैट जूनियर के कोर्सेज नहीं बिकने वाले। अगर इनको ये कोर्सेज बेचना है तो इनको यूरोप या अमेरिका या मिडिल ईस्ट कंट्रीज में जाके बेचना होगा जहाँ पे हाई इनकम ग्रुप है। तो व्हाइट हैट जूनियर के लिए इनको सोल्यूशन तो निकालना ही पड़ेगा, नहीं तो ये कंपनी इनको लगातार लॉसेस देती रहेगी और सबसे बड़ा लॉस इनका यही कंपनी कर रही है। और इन सबसे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि बायजू ने अपना ट्रस्ट मार्केट में खोया है। बायजू को अभी ये चीज़ समझ नहीं आई है कि ट्रस्ट कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि आप हर जगह सोशल मीडिया पे देखें तो बायजू के नाम पे निगेटिव ही चल रहा है। तो अगर इनको अपना ट्रस्ट मेंटेन करना है तो ही ये मार्केट में दोबारा सर्वाइव कर सकते हैं। बायजू को एक बार फिर से ट्रस्ट बनाना होगा कि हम बच्चों की रियली केयर करते हैं, हम उनको उस लेवल का सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, हम बच्चों की फिक्र करते हैं, ना कि हम बच्चों को एक कोर्सेज बेचते हैं उनके पेरेंट्स को बेवकूफ़ बना के। और यही पूरे मार्केट में इनके लिए बातें फैली हुई है। तो बायजू को सबसे पहले अपना परसेप्शन मार्केट में बदलना पड़ेगा, फिर से वो ट्रस्ट रिगेन करना होगा अपने इन्वेस्टर्स के साथ भी, अपने एम्प्लॉयज़ के साथ भी और अपने कस्टमर्स के साथ भी, बच्चों के साथ भी। तो अगर वो ट्रस्ट दोबारा बायजू मेंटेन कर पाती है तो फिर से बायजू मार्केट में दोबारा स्टैंड कर पाएगी, क्योंकि जो वो 22 बिलियन डॉलर से 5 बिलियन डॉलर पे वो गिरे हैं, इससे बड़ा लॉस किसी कंपनी का नहीं हो सकता है। यहाँ से भी रिकवरी की जा सकती है। लेकिन अभी मैंने सोशल मीडिया पे ये देखा कि बहुत सारे लोग खुश हो रहे हैं बायजू का इतना बड़ा डाउनफॉल देख के।
तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मुझे पर्सनली लगता है कि इंडिया में ये एक ऐसी कंपनी रही है जिस, जिसने वर्ल्ड लेवल पे जाके बहुत बड़ा अपना नाम कमाया है। भारत को इसने काफ़ी आगे ले गया है एडटेक इंडस्ट्री में। जब कोई कंपनी नहीं एग्जिस्ट करती थी एडटेक की, उस समय भी बायजू बहुत अच्छा कर रही थी और कुछ समय पहले तक भी अच्छा कर रही थी। तो हमें इनकी ग्लोरी और सक्सेस देख के खुश होना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि आने वाले टाइम में बायजू सही डिसीजंस ले ताकि वो आने वाले टाइम में हमारी एडटेक जाइंट फिर से वो बन सके। तो आपको दोस्तों क्या लगा इस वीडियो में, आप कमेंट ऑप्शन में जरूर लिख के बताइए कि क्या बायजू फिर से स्टैंड कर पाएगी या नहीं, और आपको क्या बायजू से लॉसेज हुए हैं तो वो भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा।